नमस्कार, आज में आपको बताऊंगी बहुत ही आसान और सरल तरीके से कॉलर वाले ब्लाउच की कटिंग एंड श्टीचिंग तो देखिए हमारा ये कपड़ाई वो एक मीटर है, तो सबसे पहले आपको कपड़े को डबल करके रखना आए अब देखिए कपड़े को काटते समय आपको इसकी जो लंबाई है वो देखनी है कि आपकी लंबाई कहां से ज़्यादा आ रही है तो देखे, यहां से हम कपड़े को नापेंगे, इस तरीके से, तो यहां पर हमारी जो कपड़े की लंबाई है, वो 20 इंच है, अब इसको ऐसे करके नापेंगे, डबल करके, तो देखे, यहां पर 19 इंच आ रहा है, तो हम इसको ऐसे करके काटेंगे, अब देखिए यह हमारी लंबाई रहेगी और यहां से हमें चेश्ट का नाप लेना है तो देखिए कपड़ा मैंने आपको बता दिया है एक मीटर कपड़ा है और इसकी यह पूरी यहां से लंबाई है वो 19 इंच है अब देखिए हमने बलाउज लिया है नाप के लिए तो सबसे पहले हम इसका नाप लेंगे तो हमें बस दो ही नाप लेनी है इसके चेश्ट का और लंबाई अब दिखिए यहाँ पे इसको ऐसे करके नाप लेना है तो दिखिए यहाँ पे 18 आ रहा है निशान लगाना है यहां पर और उसके बाद हम यहां पर 2 इंच लेंगे सिलाई के लिए अगर आप 3 इंच लेना चाहें तो 3 इंच भी ले सकते हैं तो मैं यहां पर 2 इंच ले रही हूं अब यह हो गया हमारा आगे और पिछे का अब हम इसको इस तरीके से लंबाई में डबल कर लेंगे इस तरीके से अब देखे 1.5 लेंगे हम यहाँ पर सिलाई के लिए जो नीचे के साइट सिलाई लगाएंगे तो अब अपनी लंबाई लेंगे जैसे हमें 13 या 14 जितनी भी लंबाई लेनीगे अपने अब बो लेंगे तो यहाँ पर हमारे पिछे की लंबाई हो गई अब हम यहाँ पर अपनी solder लेंगे तो यहाँ पर हम solder लेंगे अपने 7 इंच क्योंकि एक कॉलर बाले में हमें solder ज्यादा लेने है आरूमर लेंगे वो भी 7 इंच लेंगे पहले यहाँ पर चौकुटा निशान उसके बाद यहाँ से गोल आई अब देखे हमने सीधे लिये इस तरीके से solder तो अब हम यहाँ पर क्या करेंगे एक इंच उपर लेंगे इस तरीके से एक इंच उपर लेने के बाद इसको देखिए इस तरीके से हमें ऐसे ले जाना थोड़ा तिर्चा तिर्ची थोड़ी सी cutting करनी है आप देके यहाँ पे हमें 2.5 इंच लेना अपने गले के चोड़ाई और जो हमने 1 इंच यहाँ पे लिया है उसको ऐसे करके इसमें जोड़ देंगे तो देके यहाँ से हमारा है इस तरीके से गले की भी कटिंग हो जाएगी 1 इंच और यहां से थोड़ा सा हमारा यह तिर्चा भी आ जाएगा इससे क्या है हमारे कंदे टाइट नी रहेंगे और एकदम फिट आएगा प्लाउच ज्यादा गले की कटिंग नी करनी है हमने एक इंच उपर की साड लिया था वो ही काटेंगे इस तरीके से और यहां पर थोड़ा सा हमें इस तरीके से काटना तिर्चा अब इसको रखेंगे दूसरी साड आगे के लिए आगे और पीछे के सोल्डर हुमें बरावरी लेने है जितने हमने आगे के लिए उतने ही पीछे के लेने है तो अब ही हम इसे के बरावर कटिंग करेंगे अब देखिए आरोमल के आगे और पीछे की बराबर कटिंग हो गई है अब हमें जो आगे का पलर है वो हमें डेड़ें जादा लेना है क्योंकि इसमें तीरा लगाएंगे और पिलेट डालेंगे इसलिए अब इसको हटा देंगे पीछे का अब हमें क्या करना है आगे की जो गले की चोड़ाई है वो धाई इंच की लेंगे अब लंबाई जैसे हम 6 इंच लेना चाहें या 7 इंच अपने हिसाप से लंबाई ले सकते हैं तो अभी हम यहां पे लेंगे लंबाई 6 इंच 6 इंच और आगा इंच और यहां पे हम इस तरीके से गोलाई का निशान लगा लेंगे अब हमें यहां पर तीरे का निशान लगाना है तो तीरे का निशान लगाएंगे हम यहां पर 13 इंच पर सीधा निशान लगाना है पहले हमें 13 इंच पर इस तरीके से अब हम क्या करेंगे यहां पर लेंगे इंची टेप को एक इंच ऊपर की साइड और इसको देखिए ऐसे ले जाना हमें नीचे की साइड गोल आई में इस तरीके से इससे किया तीरे का अच्छा सेप आजाएगा यहां पर जुड़ा हुआ है उसको भी बीच में से कट कर लेंगे अब देखिए आगे की साइड हमें यहां पर आदा इंच इस तरीके से कटिंग करनी है क्योंकि आगे की साइड जोल ना है एकदम सही लगे फिटिंग अब यह तीरे को हम इस तरीके से नीचे रखेंगे अब लगाएंगे हम यहां पर टक्स का निशान तो यहां पर हम टक्स का निशान लगाएंगे साड़े दस इंच पर आदा इंच हमारे यहां पर सिलाई में चला जाएगा तो दस इंच पर लगाया है अब हम अपना fitting का कपड़ा निकाल लेंगे 9 इंच, जैसे हमारी 18 इंच की chest थी, तो 18 का आदा करेंगे तो 9 इंच आएगा, पीछे का जो पल्लत था वो 18 इंच का था, तो 9 इंच हो गया, तो 9 इंच का आदा करेंगे यहाँ पे हम जो नीचे की plate है, वो हमें बीच में डालनी ह तो यहाँ पे हम 4 इंच पर लगाएंगे, नीचे की plate, अब इसके बाद है कि इस तरीके से, हमें यहाँ पे इस तरीके से plate डालनी है, एक इंच की चोड़ाई लेते हुए plate डालनी है, अब इसी के पराबर हम यहाँ पे plate का निशान लगा लेंगे, और यहाँ पे हम लेंगे 2 इंच उपर इस तरीकिजे wire और यह हमारा जो बगली वाली फ्लेट है और Exchange Manager की फ्लेट का निशान लगाएंगे हम 7 इंच पर 7 इंच पर लगाएंगे Exchange Candice अब यहाँ पर लगा लेंगे Cash का Cut जैसे के हैं दूसी साइड भी निशान बन जाएंगे अब जैसे हमारा उल्टा है तो इसके उपर ऐसे रखेंगे अब ये दूसरी साइड भी पिलेट डल गई निशान आ गया दूसरी साइड भी अब इसमें हम पिलेटे डाल लेंगे बड़ी आसानी से और ये नीचे का तीरा है इसको भी जोड लेंगे इस तरीके से अब हमें क्या करना है बाजू की कटिंग करनी है अब देखिए कपड़ा बचा हुआ तो इसमें से हमें बाजू निकालनी है तो इसकी हम जैसे कपड़े की लंबाई है उतनी हम बाजू रखेंगे तो अब हम इसको नापेंगे इसकी देखी यहां पर 19 इंच है और यहां पर 20 इंच है तो हम यहां से लेंगे लंबाई और यहां से लेंगे चोड़ाई तो इसकी 19 इंच चोड़ाई है मगर यह जादा है हमें चोड़ाई चाहिए 18 इंच कपड़े की चोड़ाई 18 इंच लिए हमने और लंबाई पूरी रखेंगे तो यह 20 है तो एक इंच हमारा यहाँ पे सिलाई में चला जाएगा 12 इंच उपर की साड़ जाएगा तो यह हमारे 1.5 इंच ऐसे ही चला जाएगा तो 1.5 इंच और 15 इंच यानि कि 18 इंच की बाजू हमारी पूरी तैयार हो जाएगी तो बाजू के लंबाई आप अपने इसाब से ले सकते हैं कम जादा तो यहाँ पे हम जो ज्यादा कपड़ा है भू कटिंग कर लेंगे अब देखिए कपड़े को हमें डबल करना है इस तरीके से बराबर करके अब यहाँ पे लेंगे हम दो इंच और इसको देखिए ऐसे करके उपर किसाड लेना है इस तरीके से एकदम सिंपल है बाजू काटना यहां से दो इंच लिया है और इसको थोड़ा सा गोलाई में कटिंग करना है अब देखिए जैसे हमारी मौरी है बाजू की 10 इंच तो यहां पे हम लगा लेंगे अपना इस तरीके से फिटिंग कर निशान अब एक इंच लेंगे हम यहां पे पे सिलाई के लिए अब यह होगी हमारी मारी मौरी पे सिलाई लगा लेंगे इस तरीके से अब मैं आपको इसकी इस्टीचिस बताती हु अब देखिए सबसे पहले हम यहां पे प्लेटे डाल लेंगे इस तरीके से लेने हैं और यहाँ पर लेंगे आदा इंच आदा इंच लेने के बाद इसको कम करते हैं उतारेंगे अब इसको डबल करके एक इंच लेना है यहाँ पर एक इंच और इसको कम करते हैं उतारना अब यहां पर भी आदा इंच और इसको भी कम करते हुँ उतारेंगे अब यहां पर भी आदा इंच लेंगे और इसको भी कम करते हुँ उतारेंगे अब देखिए चार पिलेट डल गई अब इसमें तीरा लगा लेंगे इस तरीके से रखेंगे जो तीरा ज्यादा है उसकी कटिंग कर लेंगे अब देखिए तीरा लग गया अब इसी तरीके से दूसरी साइड पिलेट डाल लेंगे अब देखिए दूसरी साइड भी हमने पिलेटे डाल ली है अब इसमें लगाएंगे हुक वाली पट्टी और काज वाली पट्टी तो दोगी कपड़ा तो जादा नहीं है यह पट्टी है तो इसको हम बना लेंगे काज वाली इस तरीके से अब हमने अस्ता लिया तो इसमें से थोड़ी सी पट्टी ले लेंगे अंदर के लिए अब यहां पर तुर्पाई कर लेंगे अब दीए उपर की साथ बराबर होना चाहिए तो यहां पर बराबर है अब गले में पट्टी लगाएंगे अब इसके उपर हम गले को रखेंगे अब इसको हम अंदर के साथ दबा देंगे जैसे एक कच्ची सिलाई है यहां पर हम तुर्पाई कर लेंगे और इस सिलाई को हटा देंगे अगर आप सिलाई रखना चाहे तो सिलाई भी लग सकते हैं तो इसी तरीकी से हम डूसे साथ गले को तैयार करेंगे कि अब दीडें है दोने साथ गला तैयार है अब इसमें पीचे का पल्ला जोड़ेंगे देंगे दोने साथ गला तैयार है। अब यह हमारा पीछे का पल्लर है तो पहले पीछे के पल्लर में प्लेटे डाल लेंगे यहां पर हम पांच इंच पर निसाल लगा लेंगे और इसकी लंबाई भी पांच इंच रखेंगे अब यहां पर हम एक इंच अंदर के शर्ट दवा देंगे कपड़े को अब इसमें सोल्डर जोड़ेंगे अब देखिए जैसे सोल्डर है थोड़े से तिर्चे हैं तो इसमें हमें ऐसे सिलाई लगानी है यहां से ऐसे करके अब सोल्डर जोड़ने के बाद अब अपनी फिटिंगी सिलाई लगा लेंगे यहां से आरूमल हमारे बराबर होने चाहिए अब जैसे यहां पर एक इंच है तो एक इंच कपड़े को दबाते हुए हमें सिलाई लगानी है अब हमने फिटिंगी सिलाई लगा लें अब इसको हम अंदर के शाट दबा के तुर्पाई कर लेंगे तो अभी कच्ची सिलाई लगा लेंगे अब इसके उपर हमें दूसरी बाली पट्टी रखेंगे इस तरीके से अब देखें कमर पर सिलाई लगा ली हमने और फिटिंग की सिलाई भी लगा ली जैसे हमने दो इंच कपड़ा लिया था तो एक एक इंच कपड़े को दबा दिया है अब बलाव से अपनी कमर का नाप ले लेंगे इस तरीके से अब दीखें यहांपे एक कमर बढ़ी है तो दोन्य साड़ हम थोड़ी-थोड़ी सिलाई लगा लेंगे यहां default एसे और सिलाई लगानाई है कमर प्र अब जो कमर पर यह कपड़ा ज्यादा है उसकी कटिंग कर लेंगे अब दूसरी साइट भी इसी तरीके तरह से लाई लगानी है अब दुआरा से कमर का नाप लेंगे यहां से इस तरीके तरह से अब हमारी कमर बराबर है अब हम इसमें कॉलर लगाएंगे अब देखिए गले को हम इस तरीके से रख लेंगे अब जैसे हमें यहां से कॉलर लगाना है यहां से लगाना है उसी तरीके से हम इसको नाप लेंगे देखिए हमें यहां से कॉलर लगाना है यहां से तो इसको हम नाप लेंगे तो दोनों साट निशान लगा लेंगे देखे कितनी बुक्रम चाहिए तो इस तरीके से यहाँ पर हमें बुक्रम चाहिए 13 इंच अब इस बुक्रम की लंबाई है 13 इंच और इसकी जो चोड़ाई है वो है 1 इंच अब यह दिखे एकदम सिंपल है तो इसको हम थोड़ा सा कुन्ना काटेंगे बस बाकी यह सिंपल रखेंगे यहाँ से थोड़ा सा में इसको कुन्ना काटना है इस तरीके से थोड़ा सा गोलाई में आ जाएगा इस तरीके से बाकी इसको यह सी सिंपल रखेंगे अब हमें क्या करना एक पट्टी लेनी है और पट्टी के ऊपर इसको रखके पहले सिलाई लगाएंगे अब इसको ऐसे करेंगे और बुक्रम के नीचे सिलाई लगाएंगे हम बुक्रम के उपर इसलाई नहीं लगाएंगे व्लकुल बुक्रम के नीचे सिलाई लगाने है अब इसके बाद हम इसको सीधा करेंगे झाल झाल अब इसके बाद हम इसको डबल करेंगे, डबल करने के बाद हम बीच में निशान लगा लेंगे, यहाँ पर बीच में निशान लगाना है, अब जैसे हमारा पीछे का पलर है, तो इसमें भी हमें बीच में निशान लगाना है, ये दोनों निशानों को हम बराबर मिलाएंगे अब जैसे पीछे की साड़ लगा हुआ है इसी तरीके से आगे की साड़ भी लगा लेंगे अब ये दोनों निशानों को हम बराबर मिलाएंगे इस तरीके से अब एक सिलाई और लगाएंगे अब एक सिलाई और लगाएंगे अंदर की साड़ इस तरीके से आएगा और इस तरीके से भुलकुल बीच में लगा हुआ है अब इस पर हम अच्छे से प्रेस लगा लेंगे अब देखिए हमारा कॉलर लग गया है अब हमें इसमें बाजू लगानी है तो बाजू लगाना कोई कठिन नहीं है बड़ी आसानी से आप इसमें बाजू लगा लें अगर आप पे बाजू लगाना नहीं आता है तो आप प्लीज हमारे चैनल में देख लें वीडियो के नीचे हमारे चैनल का नाम आ रहा है टेल लिंग इन हिंदी चैनल आप उस पर किलिक कीजिए उसके बाद उपर आएगा वीडियो लिखके आप उस पर किलिक कीजिए तो हमारा पूरा चैनल आ जाएगा तो आसा करती हूँ आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी है अच्छी लगी है तो प्लीज हमारी इस कर लें धन्यवाद लुट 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 लुट